हेलो बच्चों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Ankit math magics में। बच्चों, मेरा नाम है अंकित सर और इस यूट्यूब चैनल पर मैं आपको पढ़ाऊंगा फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स के concept with a view point of IIT JEE and NEET. यानी कि इस यूट्यूब चैनल पर मैं आपको तैयारी करवाऊंगा इन तीनों सब्जेक्ट्स की एमसीक्यू फॉर्मेट में। ओके, तो क्योंकि अल्टीमेटली जो एग्ज़ाम्स की आप तैयारी कर रहे हैं बेटा वो एमसीक्यू नेचर की है और एमसीक्यू में सबसे इंपॉर्टेंट ये होता है कि वहाँ पर मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स के क्वेश्चंस आते हैं। तो लास्ट मिनट प्रिपरेशंस को चेक करने के हिसाब से या फिर कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के हिसाब से या फिर अपनी नॉलेज को टेस्ट करने के हिसाब से ये एमसीक्यू फॉर्मेट का जो प्रिपरेशन का तरीका है ये सबसे बेस्ट होता है। तो आज के इस वीडियो में मैं ले लेकर आया हूँ आपके लिए आईआईटी जेईई मेंस और एडवांस्ड का मिक्सचर एक क्वेश्चन, जिसका आईआईटी मेंस में आने का चांस तो बहुत स्ट्रांग है और आईआईटी जेईई एडवांस में इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड कोई दूसरा जो क्वेश्चन है वो डेफिनेटली आ सकता है। तो आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए अगर ये सच में आपको पसंद आता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन की। क्वेश्चन में थोड़ा बहुत पढ़कर आपको समझ में आ रहा होगा कि ये कॉन्सेप्ट ऑफ डिफ्रेंसिएशन के कॉन्सेप्ट ऑफ डिफ्रेंसिएशन पर बेस्ड है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है the derivative of tan inverse square root of one plus x square minus one by x with respect to tan inverse two x square root one minus x square divided by one minus two x square is given by which of these options. So यहाँ चार ऑप्शंस हैं और इसमें से करेक्ट ऑप्शन हमें आइडेंटिफाई करना है। अब सबसे पहले एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि क्लास ट्वेल्थ जो होता है उसमें आप इस क्वेश्चन को कैसे करते थे। आप ये करते थे कि जो फर्स्ट फंक्शन आपका होता था उसे आप एक you suppose करते थे, ठीक है, या कोई दूसरा अल्फ़ाबेट ले लेते हैं, फिलहाल के लिए ए ले लेते हैं, ओके। तो इसे आप ले लेते थे फॉर एग्जांपल ए और सेकंड वाले को आप ले लेते थे बी। फिर आप निकालते थे d A by d x और फिर आप निकालते थे d B by d x और फिर लास्ट में दोनों को कर देते थे डिवाइड। लेकिन ये जो तरीका है जिस तरीके से आपने क्लास ट्वेल्थ में से सॉल्व किया था बेटा, ये यहाँ पर इस तरीके से सॉल्व नहीं होगा क्योंकि फंक्शंस की लेंथ देखिए, ये दूसरा फंक्शन भी कोई कम नहीं है। This is two x square root of one minus x square divided by one minus two x square. अब अगर डायरेक्टली इन दोनों फंक्शंस को डिफ्रेंशिएट करने जाएंगे तो पूरी क्लास जो है वो पेपर सॉल्व करके घर चली जाएगी और आप जो हैं वो एक ही क्वेश्चन पर अटके रह जाएंगे। तो इसे हम करेंगे एक शॉर्ट ट्रिक की मदद से। वो शॉर्ट ट्रिक ये है कि हम तब तक डिफ्रेंसिएशन नहीं करेंगे जब तक इन दोनों फंक्शंस को हम जो है वो मिनिमम किसी एक ऐसी स्टेज पर ले आएँ जहाँ से डिफ्रेंशिएशन करना बहुत ईजी टास्क हो हमारे लिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम एक काम करते हैं, यहाँ पर हम डिफ्रेंसिएशन के पहले इसे रिड्यूस करते हैं using the concepts of trigonometry. तो इस वाले पार्ट के लिए let x is equal to tan theta. तो यहाँ पर इस फंक्शन में हम सब्सटीट्यूट करेंगे टेन थीटा, ठीक है। और That means ये वाला जो फंक्शन है इसे थोड़ी देर के लिए y भी सपोज कर लेते हैं, तो y की वैल्यू हो जाएगी टेन इनवर्स, तो चलिए यहीं लिख देता हूँ, y is equal to tan inverse, ये पूरा फंक्शन। अब यहाँ पर हम सब्सटीट्यूट कर देते हैं x की जगह tan theta, so that means y is equal to tan inverse of square root of one plus tan square theta minus one divided by tan theta. इसे और आगे सॉल्व करते हैं, so this will be tan inverse, अब square root of one plus tan square theta ये होता है सेक स्क्वायर थीटा, और सेक स्क्वायर थीटा का स्क्वायर रूट होता है सेक थीटा, तो ये हो जाएगा sec theta minus one divided by tan theta. अब इसे हम जो है आगे और रिड्यूस कर सकते हैं in terms of theta, so ये हो जाएगा y is equals to tan inverse, इसका जो है बेटा हम साइन और इसको हम कॉस में चेंज कर देते हैं, so sec theta is basically one by cos theta, तो ये हो जाएगा one by cos theta minus one divided by, इसे हम कर देते हैं टेन थीटा की जगह sine theta by cos theta, so this will be tan inverse of, ये कॉस थीटा यहाँ पर एलसीएम में आ जाएगा one minus cos theta and then this is divided by sine theta, जो डिनोमिनेटर का कॉस थीटा है वो दोनों जगह से कैंसिल आउट हो जाएगा। So now we have one minus cos theta and sine theta. अब यहाँ पर इसको करने के वैसे तो दो तीन तरीके हैं, ईजीएस्ट अप्रोच मैं आपको बता देता हूँ। हम इसमें जो है वो टेन में इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। वैसे ये एक डायरेक्ट फार्मूला है tan of theta by two का, तो फिलहाल मैं इसको डायरेक्टली ऐसा सब्सटीट्यूट कर देता हूँ। हेंस जो y की वैल्यू निकल कर आएगी वो आएगी tan inverse of tan theta by two, क्योंकि वन माइनस कॉस थीटा क्या होता है two cos two sine square theta by two, और साइन थीटा को लिख सकते हैं two sine theta by two cos theta by two, so cancel करके वो बचेगा sine theta by two divided by cos theta by two which is tan theta by two. Tan inverse से टेन कैंसिल, मतलब क्या बचेगा लास्ट में थीटा बाई टू। अब ये जो थीटा है इसकी वैल्यू कितनी थी टेन इनवर्स, मतलब जो टेन थीटा था that was x, so x theta की वैल्यू हो जाएगी टेन इनवर्स ऑफ एक्स। तो ये देखिए ये जो ओरिजिनल क्वेश्चन जो मुझे इतना बड़ा गिवन था इसे मैंने इतने से फंक्शन में रिड्यूस कर दिया। अब मैं इसका डिफ्रेंशिएशन ले लेता हूँ। So that means d y by d x is equal to d y by d x is equal to half multiplied by differentiation of tan inverse x is one by one plus x square. तो ये आ गया हमारा first part of the answer. इसे मैं दे देता हूँ इक्वेशन नंबर वन। इसी तरीके से अब हम सॉल्व करेंगे अपने सेकंड पार्ट को इसी सब्स्टिट्यूट इसी तरीके के एक सब्स्टिट्यूशन के साथ। तो उसे मैं मान लेता हूँ z। So let z is equals to tan inverse two x square root of one minus x square divided by one minus two x square. ठीक है, तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसे z assume कर लिया। अब यहाँ पर भी पिछले वाले पार्ट की तरह हम टेन थीटा में सब्स्टिट्यूट करेंगे, बट, uh, सॉरी, uh, इसी तरीके का एक सब्स्टिट्यूशन करेंगे, बट क्योंकि थीटा हमने ऊपर अज्यूम कर लिया था तो यहाँ पर हम x की जगह ले लेते हैं साइन फाई। अब यहाँ पर देखते हैं क्या होता है। So this is equal to tan inverse, यहाँ पर हमने सब्स्टिट्यूट किया है x की जगह साइन फाई, तो ये हो जाएगा two sine phi into one minus sine square phi whole divided by one minus two sine square phi. ये इस तरीके से हमने असाइन कर दिया। अब बस इसे अब हमें जो है वो ओपन करना है, तो इसे ओपन कर लेते हैं। Z is equals to tan inverse, ये हो जाएगा टू साइन फाई और ये हो जाएगा स्क्वायर रूट के अंदर कॉस स्क्वायर फाई। सो बाहर जब वो आएगा तो ये हो जाएगा cos phi. This is then divided by, अब ये जो one minus two sine, one minus two sine square phi जो है, this is a direct formula for cos two phi. So this is equal to tan inverse of sine two phi divided by cos two phi. So z की वैल्यू क्या आ जाएगी, टेन इनवर्स, z की वैल्यू आ जाएगी tan inverse of tan two phi. So the answer will be two phi. लेकिन स-, हमने सब्स्टिट्यूट किया था x की जगह साइन फाई, तो फाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, sine inverse of x. This is ultimately two sine inverse x. तो आप देखिए वापस से मैंने जो ओरिजिनल क्वेश्चन था उसे कितनी छोटे टर्म्स में रिड्यूस कर लिया। अब इसे कर देते हैं differentiate. So d z by d x, this will be equal to two multiplied by differentiation of sine square x is one divided by one minus x square. So let's say this is equation number two. तो ये हमारा आ गया बेटा फाइनल आंसर, लेकिन अभी ये हमारे आए हैं इंडिविजुअल आंसर्स। हमें अल्टीमेटली निकालना था different derivative of, uh, y with respect to z, यानी at x equal to zero, यानी हमें वैल्यू निकालनी है d y by d z की। तो डी वाई वाला function d y by d z का मतलब ये होगा कि d y by d x की जो वैल्यू है उसे हम डिवाइड कर देते हैं d z by d x की वैल्यू से। तो d y by d z की जो वैल्यू है वो कितनी आ रही थी, हाफ, मतलब one by two one plus x square, और नीचे वाला फंक्शन ऊपर जाके रिवर्स हो जाएगा। So this will be square root of one minus x square divided by two. ये हमारा आंसर आ चुका है, लेकिन ये हमें निकालना था at x is equal to zero पर। तो x is equal to zero यहाँ सब जगह सब्सटीट्यूट कर देते हैं। सो ये हो जाएगा one divided by one plus zero, तो ये तो टू बचेगा, और ये हो जाएगा one by two. So that means, uh, the final answer for this question is one by four, यानी कि d y by d z is equal to one by four. So this is the final answer that we were looking for.
So I hope that this video was informative enough और, uh, हमारा ये जो ऑप्शंस दिए हुए हैं यहाँ पर भी हम अपने करेक्ट आंसर को टिक कर लेते हैं। So since the correct answer for this question is one by four, तो ये जो वन बाई फोर है option number B, that means this is the correct answer. इसको हम यहाँ पर कर देते हैं green colour. So I hope that this, uh, video was informative enough और इस तरीके के और वीडियोस देखने के लिए जो कि आई आई टी जे ई और नीट पर फोकस्ड हैं, uh, मैं आपके लिए और लेकर आऊँगा। अभी हमने शुरुआत की है मैथ, मैथमेटिक्स के साथ, but slowly, uh, and steadily we are moving towards chemistry and physics also. In fact physics हम लोग पहले लेंगे एज़ कंपेयर टू केमिस्ट्री, क्योंकि फिजिक्स, uh, केमिस्ट्री में क्या होता है कि केमिस्ट्री में कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस ही हैं मैक्सिमम, मैं बोलूँगा रफली 90% क्वेश्चंस, 95% इनफैक्ट, फिजिकल को अगर छोड़ दें तो उसमें डायरेक्टली हम, अ, मतलब इतना कुछ कैलकुलेशन करते नहीं हैं, we directly point out the answer. So इसके जस्ट बाद मैं लेकर आऊँगा आपके लिए फिजिक्स के MCQs. Uh, and, uh, thank you so much for watching.